जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि सोने का सही दिशा कौन सा होता है, किस दिशा में सिर करके सोना चाहिए हम लोगों को। मुख्यतः चार दिशाएं होती है, लेकिन सोने के लिए सभी दिशाओं का चुनाव करना ठीक नहीं होता है। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को सोने का सही डायरेक्शन बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। वास्तुशास्त्र के अनुसार व्यक्ति को दक्षिण दिशा या पूर्व दिशा में सिर करके सोना चाहिए, यानी स्वाभाविक तौर पर अपने पैरों को उत्तर या पश्चिम दिशा में रखना चाहिए, लेकिन उत्तर दिशा और पश्चिम दिशा की ओर सिर करके कभी भी नहीं सोना चाहिए। इन सभी दिशाओं में सोने और ना सोने के बहुत से कारण हैं, जिनके बारे में आज हम आपको बताएंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे दक्षिण दिशा की ओर सिर करके सोने से क्या होता है। तो वास्तुशास्त्र में इस दिशा की ओर सिर करके सोना अच्छा माना जाता है। इस दिशा में सिर करके सोने से स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से मुक्ति मिलती है, यानी यह दिशा सेहत के लिहाज से बेहतर माना जाता है।
दोस्तों, चलिए अब बात करते हैं पूर्व और पश्चिम दिशा में सिर करके सोने के बारे में। वास्तुशास्त्र के अनुसार पूर्व दिशा में सिर करके सोना अच्छा रहता है, जबकि पश्चिम दिशा में सिर करके कभी नहीं सोना चाहिए। पूर्व दिशा में सिर यानी पश्चिम दिशा में पैर करके सोना स्वास्थ्य के लिहाज से अच्छा होता है, क्योंकि सूरज पूर्व दिशा की ओर से निकलता है और उसकी सबसे पहली किरण पूर्व दिशा में ही देखने को मिलती है। इसलिए इस दिशा में सिर करके सोने से सुबह की पहली किरण आपके सिर पर ही आती है, और जबकि इस दिशा में पैर करके सोने से आपको मस्तिष्क तक उचित ऊर्जा नहीं पहुंच पाती है।
अब चलिए जानते हैं कि सोने से पूर्व किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। तो पूर्व की तरफ सिर करके सोने से बुद्धि प्राप्त होती है, पश्चिम की तरफ सिर करके सोने से मानसिक विकार प्राप्त होता है, उत्तर की तरफ सिर करके सोने से हानि होती है तथा आयु क्षीण होती है, दक्षिण की तरफ सिर करके सोने से आयु की वृद्धि होती है। दिन में नहीं सोना चाहिए, दिन में सोने से रोग उत्पन्न होते हैं। सुश्रुत संहिता के अनुसार सभी ऋतुओं में दिन में सोना निषिद्ध है, परंतु ग्रीष्म ऋतु में दिन में सोना निषिद्ध नहीं है। सोने से पहले ललाट से तिलक और सिर से पुष्प का त्याग कर देना चाहिए। बांस या पलाश की लकड़ी से बने पलंग पर नहीं सोना चाहिए एवं सिर को नीचे लटकाकर नहीं सोना चाहिए।
तो दोस्तों, अगर संक्षिप्त में हम बात करें कि सोने का सही दिशा कौन सा है, तो आपको बता दें कि सुश्रुत संहिता के अनुसार सदा पूर्व व दक्षिण की तरफ सिर करके सोना चाहिए, उत्तर या पश्चिम की तरफ सिर करके नहीं सोना चाहिए। अतः हमें यह जानना अति आवश्यक है कि हम किस तरह शयन करें जो कि हमारी सेहत को तंदुरुस्त तथा निरोगी बनाए और हमारी आयु को छिन्न न होने दे। तो आज की इस वीडियो में आप लोग को पता चला गया होगा कि कौन सा डायरेक्शन सोने का सही है। तो आप अगले समय से ध्यान में रखें सोने का डायरेक्शन को। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको बहुत बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपके मन में कुछ सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगी। थैंक्स।